महा भारत के बारे में कौन नहीं जानता ये हमारे भारत का एक ऐसा इतिहास है जिस पर हम सभी को बहुत गर्व है ये कहानी सिर्फ अच्छाई और बुराई के बीच में लड़ाई नहीं है ये धर्म को समझने और उसे स्थापित करने की कहानी है चाहे परिस्थिती कोई भी हो ये कहानी है एक ऐसे ग्रंत की जिसके अंदर दुनिया का सारा सच लिखा हुआ है ये कहानी हमें सिखाती है कि क्यों हमें सिर्फ सच के साथ खड़े होना है भले ही उसके लिए आपको अप अब ये तो मूवी रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा एंड वी किन जस्ट होप अंड प्रे इस मूवी का बजट बताया जा रहा है 700 करोड आपने सही सुना 700 करोड एंड इस मूवी के अंदर हमें सभी बड़े और अच्छे एक्टर्स देखने के लिए मिलेंगे जैसे की रनवीर सिंग, अक्षे कुमार, अजय देवगन, परेश रावल, नाना पाटिगर ये अभी कनफर्म नहीं है इंडिया में अभी तक महाबारत पर सिर्फ एक ही मूवी बनी है जो की 1965 में बनी थी और एक टीवी सीरीज बनी है महाबारत के नाम से जो की बहुत ज़ अब as an audience मैं ये देखना चाता हूँ कि ये movie इसकी story के साथ कितना justice कर सकती है because ये story इतनी epic है कि मुझे नहीं लगता कि 3 घंटे या 4 घंटे की movie भी इस story को सही से बता पाएगी and I think कि इस महाबारत epic को एक web series में बहुत अच्छे से cover किया जा सकता है with multiple seasons and I think इस movie को जो best direct कर सकत हैं वो director है SS Rajamoli because हम लोग देख चुके हैं कि वो इस तरह की history से related epic movies को पहले भी direct कर चुके हैं और बहुत अच्छा काम कर चुके हैं because उन्होंने बाहु बली और RRR में खुद को proof किया है and I think अगर makers ने इसके characters, story और war जो की 18 दिन चली थी उसको अगर सही तरीके से show नहीं कि तो it would be a shame, आप भी मुझे comment करके बता सकते हैं कि आप मुझसे किस बात से agree करते हैं या किस बात से agree नहीं करते हैं and अपने thoughts भी आप मुझे comment में बता सकते हैं, till then आप मेरी ये वाली video देख सकते हैं, thank you for watching, bye bye